So hello students and welcome again. जैसा कि आपको पता है हम लोग magnetic effects of current के बारे में स्टडी कर रहे हैं आजकल, ठीक है। और ये लेक्चर नंबर थ्री पे पहुंच चुके हैं हम लोग। Maybe three to four lectures और लगेंगे हमें इसमें, ठीक है। फिर इसका सेकंड पार्ट है मैग्नेटिक मटेरियल्स, फिर उसकी स्टडी करेंगे। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने सोलिनॉइड का मैग्नेटिक फील्ड निकाला था और उसके साथ हमने ये देखा था कि जो मैग्नेटिक फोर्स कितनी लगती है अगर कोई चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में हो, ठीक है। आज हम लोग क्या करेंगे, कुछ और टॉपिक्स आगे स्टडी करेंगे जो कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा। एक तो cyclotron के बारे में पढ़ेंगे थोड़ी देर में, उसके बाद आ, कोई करंट कैरिंग वायर है तो उसके ऊपर कितनी फोर्स लगती है वो पढ़ेंगे, फिर force between two parallel currents पढ़ेंगे हम। लेकिन उससे पहले उससे पहले हम लोग ये देखते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड जो है वो कितना वर्क डन करता है, ठीक है ठीक है। तो हमारा जो पहला टॉपिक है वो क्या है, work done by magnetic field, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड में या मैग्नेटिक फोर्स जो लगती है वो कितना वर्क डन होता है उससे, वो देखेंगे हम आज पहले, जो कि बहुत ईजी है। <clears throat> देख लीजिए, हमें पता है कि जो मैग्नेटिक फोर्स है उसको कैसे लिखते हैं हम, उसको लिखते हैं Q into V cross B, ठीक है, ये फॉर्मूला। अब जो वर्क डन होता है, वर्क डन का फॉर्मूला क्या है, वर्क डन अगर हमने निकालना हो वो होता है फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का, और डिस्प्लेसमेंट लेट से डी एस का डॉट प्रोडक्ट। तो D W is equal to क्या हो गया, एफ की जगह ये लिख देते हैं we cross B और डॉट डी एस, ठीक है जी, ये आ गया। इसका मतलब D W is equal to, अब हमें पता है कि वेलोसिटी जो होती है वो होती है D S by D T, तो क्या हम डी एस को वी डी टी लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। तो ये आ गया Q into V cross B dot V D T, ठीक है, इसका मतलब इसको हम ऐसे भी ले सकते हैं, क्यू डी टी को यहाँ लिख देते हैं और अंदर लिख देते हैं V cross B dot V। ठीक है, अब हमारे पास रिलेशन है, उस रिलेशन के अकॉर्डिंग हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं। ठीक है, जब हमने वेक्टर्स का तीन वेक्टर्स का प्रोडक्ट किया था, ठीक है, तब हमने किया था, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं V cross V dot B। अब अगर दो वेक्टर्स है हमारे पास we cross B, ये पैरेलल वेक्टर है, पैरेलल वेक्टर्स का क्रॉस प्रोडक्ट हमेशा जीरो होता है, तो work done by magnetic field is always zero. ठीक है, इसका मतलब work done by magnetic force is always zero. ठीक है, इसको ये मतलब बोलते हैं change in W is equal to zero. ठीक है, स्मॉल वर्क डन है बस। ठीक है, तो जब भी मैग्नेटिक फोर्सेज इवॉल्व होती हैं, कहाँ पे इन्वॉल्व होती हैं, तो वहाँ पे हमेशा वर्क डन जीरो होता है। अब हमें पता है according to work energy theorem, work energy theorem क्या होता है कि change in kinetic energy is equal to work done. ठीक है, ठीक है, change in kinetic energy is equal to work done. तो अगर वर्क डन ही नहीं है तो काइनेटिक एनर्जी में चेंज नहीं होगा, इसका मतलब मैग्नेटिक फोर्सेस किसी भी चार्ज पार्टिकल को स्पीड अप स्पीड डाउन नहीं कर सकती। ठीक है, किसी भी चार्ज पार्टिकल की स्पीड इंक्रीज नहीं कर सकती और या स्पीड डिक्रीज नहीं कर सकती, दोनों में से कुछ नहीं कर सकती। ठीक है, बस डायरेक्शन चेंज कर सकती है, जो कि हमने लास्ट टाइम देखा कैसे। ठीक है जी, चलिए जी, ये तो हो गया work done by magnetic forces होती हैं नहीं होती वगैरह वगैरह। ठीक है, आगे एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसको बोलते हैं velocity selection, velocity selection of particles. ठीक है, पार्टिकल की वेलोसिटी कैसे सिलेक्ट करते हैं, मतलब वेलोसिटी सिलेक्शन का मतलब है कि मान लो बहुत सारे एक स्वाम्प जो पार्टिकल्स का है एक डायरेक्शन में मूव कर रहा है, हम चाहते हैं किसी पर्टिकुलर वेलोसिटी वाला चार्ज पार्टिकल ही आगे जाए, बाकी डिफ्लेक्ट हो जाए इधर उधर। ठीक है, इसको कहते हैं वेलोसिटी सिलेक्ट करना। ठीक है, तो हम एक कंडीशन लगाते हैं, हम लोग एक कंडीशन लगा ठीक है, हम लोग एक कंडीशन लगाते हैं। उस कंडीशन में क्या है, उस कंडीशन में हम इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड को परपेंडिकुलर रखते हैं। ठीक है, कैसे, एक कंडीशन है हमारे पास, अगर हम ऐसा करें ठीक है, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये जेड एक्सिस। इलेक्ट्रिक फील्ड को हम वाई एक्सिस के अलॉन्ग ले लें, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड को हम जेड एक्सिस के अलॉन्ग ले लें, ठीक है। और E is equal to लिख लेता हूं मैं E naught I J cap, और B is equal to लिख लेता हूं बी not के कैप, ठीक है जी, ओके रिपोर्ट, ठीक है जी, इस तरीके से लिख लेते। अब और पार्टिकल्स को, कुछ चार्ज पार्टिकल को मैं इधर से इधर को भेजता हूँ, ठीक है, इधर को इनिशियल वेलोसिटी v, तो v is equal to हो गया v naught I cap. इस तरीके की हमारी कंडीशन है। अब हम देखते हैं कब ऐसा होगा कि इस पार्टिकल के ऊपर टोटल फोर्स जीरो आ जाए। और फोर्स होती है v cross B, तो v cross B करोगे तो फोर्स की डायरेक्शन तो होगी नीचे को, कौन सी, मैग्नेटिक फोर्स, और इलेक्ट्रिकल फोर्स की डायरेक्शन होगी ऊपर को। कोई एक ऐसी कंडीशन होगी कि इलेक्ट्रिकल फोर्स और मैग्नेटिक फोर्स का मैग्नीट्यूड बराबर हो जाएगा, उसकी वजह से पार्टिकल बिल्कुल भी डिफ्लेक्ट नहीं होगा। बाकी सारे पार्टिकल को इधर को इधर चला जाएगा, ये वाला पार्टिकल सीधा चला जाएगा। तो जिस पार्टिकल की कुछ पर्टिकुलर वेलोसिटी होगी बस वही यहां से पास कर सकता है, ठीक है। वो देखते हैं कैसे, आप देखते हैं इसी चीज को मैं यहां पे लिख देता हूं। वो क्या, देखिए हमने लिखा जी E is equal to E naught J cap, हमने लिखा B is equal to B naught K cap, और हमने लिखा V is equal to V naught I cap. ये लिखा हमने तीन चीजें, ठीक है। अब इस चार्ज पार्टिकल टोटल फोर्स क्या होगी, तो हम लोरेंट्ज फोर्स वाला फॉर्मूला लगाएंगे, कौन सा, देखिए F is equal to Q E plus Q into V cross B, ये फॉर्मूला है ना। तो F is equal to Q E, E लिख लेते हैं, E क्या है, E naught J cap, Q और V क्या है, V naught I cap, और B क्या है, B not के कैप। यही कंडीशन है, ठीक है जी। तो F is equal to किसके बराबर आ गया, Q into E naught J cap plus V cross B, I I cross K क्या होता है, minus J, I cross K minus J आया ना, तो ये बन गया Q V naught B naught minus J cap, ठीक है। अब इसको क्या लिख सकता हूं, F is equal to Q को कॉमन ले लेते हैं और ये बन गया E naught minus V naught B naught और जे कैप। अब ये फोर्स जीरो कब होगी? F is equal to zero when charge का मैग्नीट्यूड तो जीरो नहीं हो सकता ना, E minus V naught upon B naught is equal to zero, ये जीरो होगा तब भी फोर्स जीरो होगी, ठीक है। तो V naught is equal to किसके बराबर आएगा? E naught upon capital B naught. Jin particles की ये वेलोसिटी होगी, यानी कि जिन पार्टिकल की वेलोसिटी इलेक्ट्रिक फील्ड का magnitude divide by magnetic field का मैग्नीट्यूड के बराबर होगी, वो पार्टिकल डिफ्लेक्ट नहीं होंगे, उनके ऊपर टोटल फोर्स जीरो होगी, ठीक है। तो इसका मतलब जिन पार्टिकल्स की हम इस तरीके का इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड कम ज़्यादा कर सकते हैं ताकि एक स्पेसिफिक वेलोसिटी वाला पार्टिकल ही आगे ट्रेवल करे, ठीक है। इसको कहते हैं वेलोसिटी सिलेक्शन। आपने सुना होगा जे जे थॉम्सन जी थे, और जे जे थॉम्सन ने ई बाई एम रेशियो निकाली थी इलेक्ट्रॉन की, वो इसी कंसेप्ट को यूज किया था उन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट में, वहां पे हुआ था ये, ठीक है, यही चीज यूज की गई थी, ठीक है, जे जे थॉम्सन, ठीक है। तो जो उनका एक्सपेरिमेंट था, इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी की थी उन्होंने, आपको पता है, ठीक है। इसमें कोई दिक्कत मुझे नहीं लगता आपको होगी, कुछ है तो आप बता सकते हो। ओके, अगर आपको क्लियर है ये तो आगे चलते हैं फिर, ठीक है। चलिए आगे हमारे पास आएगा cyclotron, बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत इजी है, ठीक है, मुश्किल कुछ भी नहीं है, बिल्कुल इजी है और इंपॉर्टेंट बहुत है, पेपरों में बहुत बार आ चुका है। तो cyclotron के बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो हेडिंग डालते हैं cyclotron, ठीक है। अब है क्या cyclotron? देखिए, जैसे वैसे मैंने आपको बताया नहीं, एक वैन डी ग्राफ जनरेटर भी था, लेकिन वो अब सिलेबस से हट चुका है, इसलिए उसके बारे में मैंने बताया नहीं आपको, ठीक है। चलिए आगे बताता हूँ, इसके बारे में करते हैं। तो cyclotron is a device to accelerate charge particles to high energies. यानी कि अगर चार्ज पार्टिकल को हम चाहते हैं हाई एनर्जी पे ले जाएं, बहुत हाई एनर्जी पे, हाई एनर्जी में ले जाने के लिए उनकी काइनेटिक एनर्जी हाई होनी चाहिए, यानी कि उनको हाई वेलोसिटी पे ले जाना पड़ेगा हमारे। तो वैसे बहुत सारे पार्टिकल एक्सेलरेटर कहते हैं उनको, पार्टिकल एक्सेलरेटर कहते हैं। बहुत सारे पार्टिकल एक्सेलरेटर होते हैं जो जिनसे हम चार्ज पार्टिकल को एक्सेलरेट करवा सकते हैं, ठीक है। उनमें से एक cyclotron भी है, ठीक है, ठीक है। अब क्या होता है, इसकी इन्वेंशन किसने की थी? It was invented by E O Lawrence, E O Lawrence and M S Livingston, ठीक है। Nineteen thirties, thirty four, thirties में तो हमारे पास वैन डी ग्राफ जनरेटर आ गया था, और थर्टी फोर थर्टी फाइव में, nineteen thirty four thirty five में ये इसकी इन्वेंशन हो गई थी, ठीक है। अब यहाँ पे ये तो हो गया कि cyclotron क्या होता है, प्रिंसिपल देखते हैं इसका क्या, ठीक है। मैंने आपको जब चार्ज पार्टिकल का मोशन बताया तो मैंने आपको बोला था कि जब हम cyclotron पढ़ेंगे तो बहुत ज़्यादा इसका यूज़ आएगा। वहाँ पे एक ये हमने पढ़ा था M V square by R is equal to Q V B, V से we cancel. एक तो यहाँ से बढ़ गया कि रेडियस जो है वो वेलोसिटी के प्रोपोर्शनल है, पहला प्रिंसिपल ये है। मैं लिख नहीं रहा उसको, आप अपने वर्ड्स में लिख सकते हो, ठीक है, कि when a charge particle moving normally to a magnetic field तो it experiences, वो सर्कुलर पाथ में घूमता है, ठीक है। एक तो ये हो गया जो लिखते हैं अक्सर कि जब एक चार्ज पार्टिकल को मैग्नेटिक फील्ड में कोई वेलोसिटी देते हैं तो वो सर्कुलर ऑर्बिट में घूमता है, ठीक है। एक तो ये हो गया। दूसरा ये है कि जब वो सर्कुलर ऑर्बिट में घूमता है तो उसकी जो ऑर्बिट का रेडियस होता है वो वेलोसिटी के प्रोपोर्शनल होता है। ज़्यादा हाई वेलोसिटी होगी तो ज़्यादा रेडियस वाला रेडियस होगा उसकी ट्रेजेक्टरी का, ठीक है। पहली चीज़। सेकंड चीज़ यहीं से निकाल सकते हैं, ये बन गया हमारे पास, यहां से बन गया V is equal to Q B R over M, ठीक है, ये बन गया। इसको V is equal to क्या होता है, V is equal to omega R, ठीक है। तो इसको लिख सकते हैं omega is equal to Q B by M. Omega क्या होता है? Two pi nu Q B by M. Frequency जो है वो इंडिपेंडेंट है वेलोसिटी के, ठीक है। फिलोस ये frequency do not depends on velocity. इसका मतलब पार्टिकल की वेलोसिटी कम है चाहे ज़्यादा है, फ्रीक्वेंसी पर घूमने की जो फ्रीक्वेंसी है, फ्रीक्वेंसी आपको पता है कितने चक्कर काटेगा वो, ठीक है, एक सेकंड में, उसके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये दो हैं, एक तो ये, ठीक है। तो प्रिंसिपल में आपने दो चीज़ें लिखनी है। पहली चीज़ आपने लिखनी है कि जब भी मैग्नेटिक फील्ड में परपेंडिकुलर कोई चार्ज पार्टिकल मूव करता है तो वो सर्कुलर पाथ में घूमता है, पहली चीज़। दूसरे में लिखना है कि जब वो घूमता है तो रेडियस उसका वेलोसिटी के प्रोपोर्शनल होता है और उसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो वेलोसिटी के ऊपर नहीं डिपेंड करती। ये हमारे पास cyclotron का प्रिंसिपल है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। देखिए ये तो हो गया हमारा, अब कंस्ट्रक्शन देख लेते हैं, ठीक है। देखिए कैसा होता है cyclotron. दो बड़ी बड़ी डीज होती हैं, खाली डिस्क, हॉलो एम्प्टी, ठीक है। दो डिस्क होती हैं खाली एम्प्टी, ठीक है। टू डीज, एक को डी वन कहते हैं, एक को डी टू कहते हैं, डी वन डी टू, ठीक है। इसको एक चैम्बर में रखा होता है, इवैक्यूएटेड चैम्बर है, ठीक है। इवैक्यूएटेड आपको पता है मतलब डीज भी इवैक्यूएटेड ही है, मतलब यहाँ पे सेंटर में आयन का सोर्स है। इन डीज को हम लोग बाहर एक हाई फ्रिक्वेंसी एक्सेलेरेटर के साथ जोड़ देते हैं, ओ हाई फ्रिक्वेंसी ऑसिलेटर के साथ जोड़ देते हैं, ठीक है।
इसका मतलब ये है, ये डीज की पोलैरिटी चेंज करने के लिए, कभी ये डी पॉजिटिव होगी, कभी ये, कभी ये positive negative negative positive positive negative negative positive, ऐसे होते रहेंगे इसकी वजह से कंटिन्यूसली, ठीक है। फिर यहाँ पे हमने मैग्नेटिक फील्ड लगाया हुआ है ऐसा। अब ये मैग्नेटिक फील्ड आप देख सकते हो ये कैसे किताब से बाहर को आ रहा है, ठीक है, ये भी लगा दिया और ये डीज आ गई हमारे पास। अब हमने इसकी वजह से यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट होगा क्योंकि एक पॉजिटिव बनेगा एक नेगेटिव बनेगा, और मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है, is coming out of the plane, ठीक है, ये भी हो गया हमारे पास। अब मान लीजिए एक चार्ज पार्टिकल यहां से चला ऐसे, एक मिनट, ऐसे चला, ऐसे निकला, ये देखिए ये वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड ऊपर, ठीक है, तो we cross B ऐसे करेंगे, इसको राइट डायरेक्शन फोर्स लगेगी, ये ऐसे करके डिफ्लेक्ट हो जाएगा, हो जाएगा डिफ्लेक्ट, डिफ्लेक्ट होगा। उसी समय हमने ऐसी फ्रीक्वेंसी लगाई होगी, इसी तरह की फ्रीक्वेंसी होगी कि ये डी जो प्लेट है, आइन मान लो पॉजिटिव है, ये नेगेटिव हो गया, ऐसे घूमा इधर आ गया चार्ज पार्टिकल, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड में तो सर्कुलर पाथ में ही होता है। जैसे ये यहां पे पहुंचेगा, ये वाली डी वन प्लेट जो है ये क्या हो जाएगी, नेगेटिव, ये इसको खींच लेगी क्योंकि इनके बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड है। ये चार्ज पार्टिकल यहां से यहां आते समय एक्सेलरेट हो जाएगा, मतलब उसकी वेलोसिटी इंक्रीज हो जाएगी। अब देखिए यहां पे हमने लिखा कि वेलोसिटी इंक्रीज करेगी तो रेडियस भी इंक्रीज होगा, तो ये यहां से क्या करेगा, बड़े रेडियस में बन जाएगा, ठीक है। फिर यहां एक्सेलरेट होगा, स्पीड बढ़ेगी, फिर और बड़ा रेडियस है ना, क्योंकि जो रेडियस है वो वेलोसिटी के प्रोपोर्शनल है, ठीक है। फिर यहाँ पे ऐसे, फिर ऐसे करते करते ये चार्ज पार्टिकल यहाँ बहुत सारे चक्कर लगा के फिर यहाँ पे एक डिफ्लेक्शन प्लेट होगी, ठीक है, यहाँ पे एक डिफ्लेक्शन प्लेट, या यहाँ पे हमने एक यहाँ डिफ्लेक्शन प्लेट लगा देंगे, और ये चार्ज पार्टिकल यहाँ बाहर आ जाएगा। जहाँ भी अब बहुत हाई एनर्जी वाला चार्ज पार्टिकल होगा उसको जहाँ पे आप चाहते हो बम्बार्ड कर सकते हो, ठीक है जी। ये है cyclotron.
ये है cyclotron. कुछ इसमें ऐसा नहीं है कि जो बहुत ही ज़्यादा, लेकिन दूसरा इसकी फ्रिक्वेंसी तो कांस्टेंट ही रखेंगे, इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड की फ्रिक्वेंसी भी कांस्टेंट, तो चार्ज पार्टिकल के घूमने की फ्रिक्वेंसी और इलेक्ट्रिक फील्ड की फ्रिक्वेंसी बराबर होनी चाहिए, है ना, उसके चेंज होने की। और यहाँ पे हमने लिखा ही था क्या कि अगर फ्रिक्वेंसी जो है वो वेलोसिटी के ऊपर डिपेंड नहीं करती, अगर वो तेज भी चल पड़ा, बड़े रेडियस में भी है, तब भी फ्रीक्वेंसी पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसका मतलब वही फ्रीक्वेंसी से घूमेगा, ठीक है, उतने टाइम पे उतने चक्कर लगाएगा, ये मतलब है, ठीक है। अब इसकी अगर हम थ्योरी देखें तो थ्योरी कुछ नहीं, यही है, Q B V is equal to M V square by R, तो V by R is equal to Q B by M, ठीक है जी। तो बी बाई are क्या होता है, ओमेगा, ओमेगा होता है टू पाई बाई टी, ठीक है जी। ये टाइम पीरियड आ गया। वो फ्रीक्वेंसी क्या होती है, इसका उल्टा one by T Q B by two pi M. इसको हम लिख सकते हैं, आमतौर पे ऐसे लिखते हैं इसको म्यू सी, और इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं cyclotron फ्रीक्वेंसी। क्या कहते हैं, cyclotron फ्रीक्वेंसी है ये। ओके जी। अब अगर हमने काइनेटिक एनर्जी निकालनी हो तो वो भी निकाल सकते हैं। काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, half of M V square, ठीक है, ये बन गया हाफ ऑफ एम, और ऊपर से हम वी निकालेंगे, वी किसके बराबर है, Q square B square R square upon M square, ठीक है। तो एम से एक, एम से एक कैंसिल, तो काइनेटिक एनर्जी बन गई Q square B square R square by two M. इतनी एनर्जी होगी जो चार्ज पार्टिकल बाहर निकलेगा, ठीक है। This is cyclotron, ठीक है, इजी है, लेकिन ये है कि मैंने लिखा लुखा कम है इसमें थ्योरी, तो आप लोग को थ्योरी थोड़ी सी ज़्यादा लिखनी पड़ेगी एग्जाम में, जब भी आपने पेपर देना। एग्जाम में देखिए, अगर इसका न्यूमेरिकल आएगा cyclotron फ्रिक्वेंसी पे आता है, एग्जाम में भी आता है, सीबीएसई में भी। ऐसा मत सोचिए कि सीबीएसई में न्यूमेरिकल ही नहीं आते, काफ़ी आते हैं, इसलिए बहुत कम बच्चों के अच्छे नंबर आ पाते हैं फिजिक्स में, अदरवाइज फिजिक्स में नंबर आपको पता कम आते हैं बच्चों के, ठीक है, उन्हीं के नंबर आते हैं जिनके कंसेप्ट अच्छे होते हैं। तो अगर आप न्यूमेरिकल्स वगैरह ये प्रॉब्लम सारी कर रहे हो ढंग से, फिर आपको कोई दिक्कत नहीं है, फिर आपको कोई दिक्कत, ठीक है जी।
अगर कोई कुछ पूछना चाहता है बेटा पूछ सकता है, नहीं तो फिर हम आगे चलते हैं। हाँ हाँ कोई बात नहीं बेटा, सीबीएसई ने निकाल दिया है वो ठीक है, लेकिन जैसा कि मैंने आपको कहा था कि पुराने सिलेबस के हिसाब से ही पुराने सिलेबस के हिसाब से ही मैं आपको सारा कुछ ही पढ़ाऊंगा जो भी है, क्योंकि सीबीएसई के सिलेबस से तो cyclotron ठीक है नहीं है, लेकिन बेटा आपका जो जेईई मेंस एडवांस का पेपर है उसमें तो ये सारा सिलेबस है। ठीक है जी, चलिए फिर आगे पढ़ते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है ये जो हम पढ़ने वाले हैं। Force acting on a current carrying conductor placed in a magnetic field. ठीक है, देखिए एक करंट कैरिंग कंडक्टर है, उसको मैग्नेटिक फील्ड में रखा तो उस पर कितनी फोर्स लगेगी। अब देखिए हम लोगों ने ये तो पढ़ लिया कि अगर कोई चार्ज पार्टिकल मूव कर रहा है मैग्नेटिक फील्ड में, अगर कोई चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में मूव कर रहा है तो उसका उसको फोर्स लगती है। अब मान लो एक वायर है, रोप वायर में तो बहुत सारे इलेक्ट्रॉन है, बड़े सारे चार्ज पार्टिकल हैं, तो वायर के ऊपर भी तो फोर्स लग गई है ना, क्योंकि अब तो बड़े सारे चार्ज पार्टिकल को एक ही साथ फोर्स लग रही है, है कि नहीं। तो वो चीज हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पे। ठीक है, अब इसके लिए क्या करते हैं हम हम एक कंडक्टर लेट करते हैं, लेट करते हैं कि ये मैग्नेटिक फील्ड है, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है, और यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में हमने एक कंडक्टर रखा, बहुत लंबा कंडक्टर है कोई, ठीक है, आगे तक फैला हुआ है।
ठीक है, इस कंडक्टर का जो करंट बह रहा है वो इस डायरेक्शन में बह रहा है, ठीक है, I current, ठीक है। ये है एंगल थीटा, ये एंगल है मैग्नेटिक फील्ड और करंट के, वैसे तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी के बीच का एंगल है। यहाँ देखिए अगर करंट इस डायरेक्शन में तो इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में ड्रिफ्ट कर रहे होंगे, ठीक है, उनके बीच का एंगल मान लीजिए थीटा। ओके, हमने देखना इसके ऊपर फोर्स कितनी लग रही है। आप देखिए force on a charge particle in a magnetic field वो कितना होता है, वो हमने पढ़ रखा है, वो होता है F is equal to Q, यहाँ पे मैं V D लिख देता हूँ क्योंकि ओ नहीं सॉरी we cross B में V D बाद में चेंज करते हैं, इक्वेशन नंबर वन, ऐसा तो पढ़ा ही हमने। अब अगर इलेक्ट्रॉन पे फोर्स चेक करनी है, ठीक है, फोर्स ऑन इलेक्ट्रॉन वो कितने आएगी, F is equal to minus E into V D cross B, ठीक है, V D cross we, क्योंकि नेगेटिव चार्ज को फोर्स जो होती है अपोजिट डायरेक्शन में लगती है पॉजिटिव चार्ज के, तो यह हम ये लेट करते हैं कि जो वायर है इसमें N जो है वो number of electrons per unit volume, per unit volume, ठीक है। तो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हुए, N into volume, इसका area of cross section let कर लेते हैं A है, और लेंथ जो है इसकी वो L है मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, तो ये बन गया N into A into L। कैसे, A into L तो इसका वॉल्यूम हो गया और N आ गया नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, तो total number of charge particle किसके बराबर, number of electrons into oh sorry number of electrons per unit volume into volume, तो नंबर ऑफ चार्ज पार्टिकल मिल गए। अब ये तो एक इलेक्ट्रॉन पे फोर्स है, सारे इलेक्ट्रॉन फोर्स देखनी हो तो फोर्स ऑन the conductor जो आएगी वो किसके बराबर आएगी, वो किसके बराबर, देखिए हमने एक के लिए फोर्स निकाल ली, बाकी सबके लिए ऐड कर देंगे बस। Force acting on all the free electrons, on all the free electrons, ठीक है, तो वो किसके बराबर आ जाएगा, F is equal to Number of particle, number of particle क्या हो जाएगा, N into A into L और इलेक्ट्रॉन का चार्ज और वी डी और इंटू बी साइन थीटा। मैंने वो इसको भी एक्सप्रेशन को खोल दिया। इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं ऐसे minus N E A V D, N E A V D into length into B sine theta, ठीक है। अब अगर आपने N E A V D, जो बच्चे कोई बच्चे हैं जो अच्छे अच्छा पढ़ रहे हैं, एस सी वर्मा की बुक्स भी सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है, मेरे को कमेंट आते रहते हैं, तो उन लोगों ने शायद देखा होगा कि ये फॉर्मूला कहीं जाना पहचाना है। ये फॉर्मूला है करंट का, I is equal to minus N E A V D, है ना। लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे, ये वाली जो डायरेक्शन है ना बेटा, ये तो इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन है, और इससे अपोजिट अगर मेरे को डायरेक्शन देखनी है वो आएगी करंट की डायरेक्शन, ठीक है। तो इसलिए आई तो इसके बराबर है, N E A V D के बराबर, इससे अपोजिट डायरेक्शन में है, वी डी के अपोजिट, ठीक है। तो अगर ये डायरेक्शन ई है तो करंट की डायरेक्शन क्या लिखूंगा मैं, ऑपोजिट, इसके ऑपोजिट, ठीक है जी। तो इसको कैसे लिखूंगा मैं, F is equal to, यहां पे ये प्लस में आ जाएगा N I L B sine theta, ठीक है, I L B sine theta आ गया। या इसको लिख सकते हैं F is equal to I into L cross B, ठीक है, I into L cross B, और एल क्या है, एल है लेंथ, जिस डायरेक्शन में करंट मूव कर रहा है उस डायरेक्शन में। अगर हमने वायर के छोटे से हिस्से में करंट देखना हो, छोटे से हिस्से में, ठीक है, तो क्या आएगा वो, D F is equal to I into D L cross B, और अगर हम इसको इंटीग्रेट कर दें तो हमारे पास यही फॉर्मूला आ जाएगा। ओके जी, ठीक है, याद रखना यहाँ करंट इलेक्ट्रॉन से उल्टा है, इसलिए इसको आई से लिख दिया मैंने, ठीक है। चलिए ये आ गया हमारे पास। तो अगर कोई करंट कैरिंग कंडक्टर है उसके ऊपर फोर्स इतनी लगेगी, आई तो आपको पता है स्केलर क्वांटिटी है, तो उसको तो यूज नहीं कर सकते ऐसे डायरेक्ट, ठीक है। हाँ, अगर कुछ कोई पूछना चाहता तो पूछ सकता साथ साथ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
ओके जी, चलिए आगे चलते हैं। अब इसमें कुछ स्पेशल केसेस हैं जिनको ध्यान से करेंगे हम लोग, ठीक है। कुछ समझ नहीं आया साथ साथ में कमेंट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए जी, केस वन, ठीक है। अब केस वन क्या है, if theta is zero, theta अगर जीरो है तो एफ is equal to क्या बन जाएगा, I L B sine ninety degree, तो फोर्स क्या होगी, जीरो। इसका मतलब अगर करंट पैरेलल जीरो है या वन एट्टी भी हो सकता है, अगर पैरेलल या एंटी पैरेलल हो, ठीक है, तो कोई भी फोर्स नहीं लगेगी वायर के ऊपर, ठीक है। Second, if theta is equal to ninety degree, तो हमारे पास क्या बन जाएगी force, I L B sine ninety degree, ठीक है, I L B sine ninety degree, तो फोर्स जो है वो I L B हुई, ये maximum force, this is the maximum force, तो परपेंडिकुलर होगी तो मैक्सिमम फोर्स लगेगी, ठीक है। एक और चीज यहाँ पे आपने देखा होगा, अगर ये करंट है और ये मैग्नेटिक फील्ड, I L लिख देता हूँ मैं इसको क्योंकि करंट का तो वो, ठीक है, तो एल क्रॉस बी कहाँ को फोर्स लगेगी, ऊपर को, ठीक है जी, ओके। तो ये उसकी डायरेक्शन का ध्यान रखना, तो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल भी लगा सकते हो आप, ठीक है, अगर चाहो तो, या फिर राइट हैंड थंब रूल लगा लो जो क्रॉस प्रोडक्ट में लगता है, वो ज़्यादा बेटर है, ठीक है जी। आदित्य गुलावत जी कुछ पूछ रहे हैं, लेकिन सर आपने ऊपर वाले में नाइन्टी लिख दिया, ऊपर वाले नाइन्टी लिख दिया, okay okay zero, thank you thank you Arif Sikri, ठीक है।
अब तीसरा, ये तो हो गया एक स्ट्रेट कंडक्टर हो। हमने जब जब मैंने ये फॉर्मूला लिखा था स्ट्रेट के लिए तो ठीक है I L B जो भी है, मैं बोल रहा था कि D F is equal to I into D L cross B. अब इसमें क्या है, इसमें मान लीजिए हमारे पास कंडक्टर स्ट्रेट नहीं है, टेढ़ा मेढ़ा, ठीक है, ऐसे है कंडक्टर, ऐसे मैग्नेटिक फील्ड है, ऐसे करके मैग्नेटिक फील्ड है, और कंडक्टर ऐसा है, इस शेप का कंडक्टर, ऐसे करंट बह रहा है उसमें। अब यहां तो दिक्कत है क्या, अब किसी जगह पे, अब देखिए यहां पे तो ऐसा कि कंडक्टर का हर एक पार्ट जो है वो मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर है, है ना, हर एक पार्ट मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो अगर ऐसा है हमारे पास कि मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, यहाँ भी मैं फैला देता हूँ उसको, ठीक है, यहाँ से शुरू है मान लो, यहाँ तक खत्म है, बस ऐसे है। तो हम लोगों ने क्या करना है, अगर अब उसकी लेंथ कैसे लें, तो हम लोग अगर ऐसा कुछ केस आता है, ठीक है, तो हम इंटीग्रेट करेंगे। क्या करेंगे, इंटीग्रेट, ठीक है। अबे यार ओहो सॉरी, देखिए इन्फानाइट वाला केस हो चाहे कुछ भी हो, नाइन्टी डिग्री तो कंडीशन है, इन्फिनिटी इन्फानाइट वायर पे फोर्स नहीं देखते हम, ठीक है, फाइनाइट वायर पे फोर्स देखते हैं फाइनाइट लेंथ की, इन्फानाइट भी देखते हैं। इन्फानाइट हो तो ये नहीं मैटर करता कि नाइन्टी डिग्री लें, यहाँ कैसे लेंगे, यहाँ नहीं ले सकते नाइन्टी डिग्री, ठीक है, वो तो जो एंगल होगा वही लेना पड़ेगा वहाँ पे स्पेसिफिकली, ठीक है। तो अब इस केस में अगर हमारे हमने फोर्स निकालनी है वो ऐसे आएगी, F is equal to I integration of D L cross B, ठीक है। अब जब हम इंटीग्रेशन करेंगे तो ये इंटीग्रेशन आएगी F is equal to I L dash cross B आएगी, मतलब कुछ भी इंटीग्रेट करके जब भी हम निकालेंगे तो इस तरीके का कुछ आंसर आएगा। इसका एल डैश है क्या, यहां पे लिख लेते हैं, L dash is the length of vector joining initial and final points of the conductor. Sorry, इसका मतलब अगर आपके पास टेढ़ा मेढ़ा कोई कंडक्टर है तो आपने कुछ नहीं करना, उसका इनिशियल पॉइंट देखो, ठीक है, और फाइनल पॉइंट देखो और उनको जोड़ दो, ये एल डैश है, ये मतलब है इसका। तो अगर टेढ़ा मेढ़ा कंडक्टर है तो उसकी इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट को जोड़ के जो लेंथ आती है उसको फॉर्मूले में पुट कर दो और आपके पास आंसर आ जाएगा, कोई दिक्कत की बात ही नहीं, इजी। ठीक है, ये मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ। ओके जी, अब अगला केस, ठीक है, अगला केस क्या है, अगर हमारे पास ऐसा हो कि करंट कैरिंग कंडक्टर जो है वो लूप की फॉर्म में हो, ठीक है, क्या हो, लूप की फॉर्म में हो, तब क्या होगा। ठीक है, फोर्थ क्या, if the current carrying conductor is in the form of a loop of any shape, any any shape, any arbitrary shape, ठीक है, तो F किसके बराबर होगा, देखिए लूप है, गोल लूप है, तो हमें ऐसे लिखना पड़ेगा, ठीक है जी, ऐसा लिखना पड़ेगा, या इसको ऐसे लिख सकते हैं। ये गोल इसलिए लगाया क्योंकि लूप है, क्लोज लूप है, क्लोज है सर्किट, ठीक है, डी एल और क्रॉस बी ऐसे भी लिख सकते हैं। और अगर हम क्लोज लूप के लिए वेक्टर्स हम देखें ऐसे ना, देखो अगर हम ऐसे लिखें कि बड़े सारे वेक्टर, एक वेक्टर ऐसे, एक ऐसे, एक ऐसे, एक ऐसे, एक ऐसे, एक ऐसे, ऐसे, तो इनका सम क्या होता है, हमेशा जीरो होता है। ठीक है, तो इसका मतलब फोर्स किसके बराबर आएगी, एक सेकंड, जीरो। तो अगर कोई आपके पास क्लोज लूप है और वो मैग्नेटिक फील्ड में पड़ा हुआ है तो उसके ऊपर नेट फोर्स जो है वो जीरो आएगी। ठीक है, तो यहां पे लिख सकते हो net force on a current loop, हाँ टॉर्क जरूर हो सकती है जो कि आगे पढ़ेंगे हम, current loop in a uniform magnetic field, non uniform में नहीं होगा, ठीक है, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में is zero. ठीक है, हमेशा याद रखना ये फैक्ट जो है ये आपको बेटा काम आएंगे जब आप बुक सॉल्व करोगे तो आपको काम में आने वाला है ये। ठीक है बेटा, ठीक है, तो एक और लिख लेते हैं, इन नॉन यूनिफॉर्म फील्ड, अगर नॉन यूनिफॉर्म फील्ड होगा then different elements different elements of conductor experiences different force. क्या बोल रहा हूं मैं कि अगर नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड होगा तो सारे के सारे अलग अलग एलिमेंट जो है वायर के, ये वाले को अलग फोर्स लगेगी, ये वाले को अलग, ये वाले को अलग, ये वाले को अलग, ये वाले, क्यों इस जगह अलग मैग्नेटिक, यहाँ तो हर जगह सेम मैग्नेटिक फील्ड था, लेकिन यहाँ पे अलग अलग मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है, तो अलग अलग फोर्स लगेगी, तो नेट फोर्स जीरो नहीं होगी तब, ठीक है। देयरफॉर फोर्स नेट लिख देता हूँ is not equal to zero, ठीक है, बस इतना ही मेरे को बताना था। और बाकी दो चार केसेस और भी कर सकते हैं, लेकिन वो कोई ज़रूरत नहीं है, वो आपको न्यूमेरिकल्स में काम आएंगे, ठीक है। चलिए एक न्यूमेरिकल कर लेते हैं इसी के ऊपर बेस, वैसे तो मैंने बता ही दिया हुआ है, पता चल जाएगा आपको, ठीक है। एक सेमी सर्कुलर वायर है, एक सेमी सर्कुलर वायर है हमारे पास, ठीक है, ये सेमी सर्कुलर वायर है, इसमें करंट बह रहा है किस डायरेक्शन में, ठीक है, और इसको रखा है हमने मैग्नेटिक फील्ड में, ऐसे मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ, ठीक है। फोर्स निकालनी है हमने, ठीक है, फोर्स निकालो, ठीक है। इसका जो रेडियस है वो हमारे पास आर है। फोर्स किसके बराबर होती है? फोर्स आएगी I B L sine theta. अब थीटा बी और एल के बीच का एंगल है, लेंथ के और मैग्नेटिक फील्ड के, तो मैग्नेट लेंथ कोई भी छोटा टुकड़ा ले लो इसका, magnetic field into the book है, तो वो छोटे टुकड़े का जो मैग्नेटिक छोटा टुकड़ा जो है वो हमेशा नाइन्टी डिग्री पे होगा, तो ये बन जाएगा I B sorry L dash. L dash क्यों लिखा मैंने? क्योंकि अभी अभी मैंने आपको बताया अगर वायर है तो उसका इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट के बीच का डिस्टेंस देखो क्या है, क्या है, यहां से यहां तक आर और यहां से यहां तक टू are, ठीक है। तो ये कितना हो गया, कितनी फोर्स लगेगी इसके ऊपर, F is equal to two I B R, ये लो आंसर आ गया। तो कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है, बच्चे घबरा जाते हैं, पता नहीं यार टेढ़ा है ये है। अगर इन सारे वेक्टर्स का सम भी कर दो तभी यही आएगा, है ना, एक ही बात है। ठीक है, इसके बारे में कुछ पूछना चाहते हो बेटा पूछ सकते हो, नहीं तो फिर आगे चलते हैं। क्लियर है सबको? ओके जी, ओके जी, ओके। ठीक है, अगर आपको क्लियर है, ठीक है, आप दोबारा भी वीडियो देखिए, अगर आप बीच में से वीडियो देखना चाहते हैं आप दोबारा आ सकते हैं, वो पुरानी चीज़ भी आपको बेटा पता चल जाएगी। अभी हम अगले टॉपिक पे चलते हैं। ठीक है, इसमें जो इंपॉर्टेंट पॉइंट थे मैंने बता दिए, ये सारे के सारे न्यूमेरिकल में बहुत हेल्प करेंगे आपकी और बड़ा ईजी हो जाएंगे आपके लिए न्यूमेरिकल। ठीक है, तो कुछ जितना मर्जी पढ़ाओ कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत रह ही जाता है, तो उसके लिए सॉरी, अगर पता चलेगा बाद में तो मैं बाद में करवा दूंगा। चलिए आगे चलते हैं। अब चलिए जी, अब हमने क्या करना है, अगला आर्टिकल पढ़ते हैं और उसके भी देखते हैं कुछ स्पेशल केसेस हैं। Force between two parallel infinitely long current carrying conductors. दो बहुत ही लेंथी, बहुत लंबे, इन्फानाइट लगभग करंट कैरिंग कंडक्टर्स हैं, उनके बीच में देखना है हमने कितनी फोर्स लगती है। ठीक है, चलिए ये दो वायर्स हैं, पहली वायर, दूसरी वायर मैं ऐसी बना देता हूँ, ये दूसरी वायर इन्फिनिटी तक है। ठीक है, ये दो वायर्स, ये भी बहुत दूर तक फैली हुई है, ये भी बड़ी दूर तक फैली हुई है इन्फिनिटी तक।
ठीक है, इन दोनों वायर्स के बीच का जो डिस्टेंस है <clears throat> वो लेट कर लेते हैं कि डी है। ठीक है, इस रेड वायर में जो करंट बह रहा है उसको मान लेते हैं I one है, और इस ब्लू वायर में जो करंट बह रहा है उसको मान लेते हैं आई टू है। अब ये करंट जो होते हैं ना, ये एक दूसरे पे फोर्स लगाते हैं, लेकिन वो फोर्स कैसे लगाते हैं, कैसी होगी, वो देख लेते हैं हम। ठीक है, लेट करते हैं कि ये वायर जो है वो पी क्यू है और ये वायर जो है वो आर एस है, यहां से ऐसे ही, और वो दूर दूर तक फैली हुई है, इंफिनिटी तक। अब देखिए इस वायर में जो करंट है उसकी वजह से आसपास मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा। चलिए यहां पे जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा, ऐसे अगर थंब करोगे आप तो ऐसे मैग्नेटिक फील्ड होगा अंदर को, है ना। राइट हैंड थंब रूल लगाओगे, थंब जो है आपका करंट की डायरेक्शन बताएगा और उंगलियां कर्ल करेंगी मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन। इसकी वजह से यहां पे जो मैग्नेटिक फील्ड होगा ना वो ऐसा होगा, ठीक लिख रहा हूं, ऐसा, इसकी वजह से यहां पे, और इसमें करंट बह रहा है, इसका मतलब आई टू करंट इसके मैग्नेटिक फील्ड में बह रहा है, इसके मैग्नेटिक फील्ड में आई टू करंट को फोर्स लगेगी, क्योंकि अभी अभी हमने पढ़ा force acting on a current carrying conductor in a magnetic field. ठीक, मैग्नेटिक फील्ड कहां को लग रहा है? इनटू the paper, है ना, अंदर को, और करंट उधर को। तो आई क्रॉस बी करेंगे तो डायरेक्शन कहां को आएगी? इधर को, इधर को फोर्स लगेगी इसको। तो ये क्या लिख दूंगा मैं इसको, force on two due to one, ठीक है, ये लगेगी। अब ये फोर्स कितनी लगेगी वो देख लेते हैं। ये यहां पे जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा उसकी वैल्यू मैं यहीं पे लिख देता हूं, B one produce by B one. एक long straight current carrying wire की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड होता है वो होता है mu naught I one upon two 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 pi d, क्योंकि डी डिस्टेंस दूर है। ठीक है, चलिए ये पहले आर्टिकल किया स्टार्टिंग में। तो फोर्स जो होती है वो किसके बराबर होती है? आई इंटू एल, बहुत लार्ज है पर फिर भी मैं छोटे से टुकड़े के लिए लिख लेता हूँ, एल सॉरी करंट इसमें आई टू है, आई टू पुट कर देते हैं, एल और बी किसका आएगा? वन की वजह से। तो ये कितने आ गई? Force on two due to one, let's say magnitude I two L और बी वन किसके बराबर है, अभी अभी लिखा हमने, mu naught I one upon two pi d, ठीक है। तो फोर्स कितनी होगी, F two one is equal to mu naught I one I two upon two pi d into L. वो फोर्स पर यूनिट लेंथ की आएगी, force per unit length mu I one I two upon two pi d, equation one. इसको ऐसे लिख लेता हूँ मैं थोड़े साफ तरीके से, इसको एफ लिख लेता हूँ, ठीक है। ये फोर्स पर यूनिट लेंथ आ गई, mu naught I one I two upon two pi d, ठीक है। ये कौन फोर्स लगा रहा है, सेकंड पे फर्स्ट फोर्स लगा रहा है। अब दूसरा एंगल देखते हैं। दूसरे एंगल के हिसाब से इसकी वजह से, इस वायर की वजह से ऐसे आएगा ये करंट और ऐसे करके नीचे से मैग्नेटिक फील्ड ऐसे निकल के आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो कॉपी से बाहर को आ रहा होगा, ऐसा होगा यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड। अब मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ये है, ठीक है, ये है ना मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन, और करंट की डायरेक्शन ये है। तो आई क्रॉस बी करेंगे तो इसको जो फोर्स लगेगी वो कहाँ को लगेगी, अंदर को। इसकी वजह से यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा बी टू, वो कितना आएगा, म्यू नॉट I one की जगह आई टू, क्योंकि आई टू प्रोड्यूस कर रहा है magnetic field, upon two pi d. ये force on one due to two, ठीक है, ठीक है जी। तो इसकी वजह से भी लिख लेते हैं, क्या आएगा हमारे पास, हमारे पास आ जाएगा F one two, I one current पे फोर्स लगा रहा है B two, magnetic field produce by magnitude. I one तो आ गया हमारे पास, और ये जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कर रहा है वो कितना है, mu naught I two two pi d. इसको सिंपल तरीके से मैं एफ वन टू लिख लेता हूँ, फोर्स पर यूनिट लेंथ, ठीक है जी। वो किसके बराबर आ जाएगा, mu naught I one I two upon two pi d.
Equation three. Equation two और इक्वेशन थ्री को कंपेयर करें तो उससे ये पता चलता है कि force on one due to two is equal to force on two due to one. इसका मतलब forces are equal and opposite भी हैं, इक्वल एंड अपोजिट। इसका मतलब फोर्स जो होती है वो किसको फॉलो कर रही है, न्यूटन के third law. Since F two one is equal to F one two, therefore it obeys uh, Newton's third law. हाँ देखिए गुलावत जी पूछ रहे हैं कि अगर हम करंट को उल्टा कर दें, बिल्कुल देखिए यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ parallel currents attracts each other. Parallel currents होंगे तो एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं, देख रहे हो आप। अगर इसको मैं उल्टा कर दूं, एक को इधर एक को इधर, तो हम देखेंगे कि वो करंट जो होते हैं, आप ऐसे सिमिलर प्रोसीजर से चल सकते हो और आप देखोगे कि जो टोटल तब जो है वो एक दूसरे को क्या करेंगे, ये रिपेल करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे लिख देता हूँ anti parallel currents repel each other. ठीक है, तो एंटी पैरेलल करंट जो होते हैं वो एक दूसरे को रिपेल करते हैं। ठीक है जी। अब आपने ये ध्यान दिया होगा कि यहाँ पे मैंने I L B लिख दिया, और I L B इसलिए लिखा क्योंकि परपेंडिकुलर था, साइन थीटा की जरूरत नहीं पड़ी, है ना। तो इस तरीके से आप कर सकते हो कि पैरेलल करंट, लेकिन ये देखिए, और फोर्स पर यूनिट लेंथ जो होती है वो किसके बराबर होती है, सिंपल, दो पैरेलल लेकिन इन्फानाइट लॉन्ग कंडक्टर हो और उनमें करंट हो तो इतनी फोर्स लगता लगाते हैं दूसरे, अट्रैक्टिव हो रिपल्सिव हो जैसी भी हो, लेकिन होगी इतनी। ठीक है जी, होगी इतनी। कुछ पूछना चाहते हो तो पूछ सकते हो।
ओके जी, चलिए अगर ओके है तो आगे चलते हैं, एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज करते हैं, उसको बोलते हैं डेफिनेशन ऑफ वन एम्पियर। ठीक है, डेफिनेशन ऑफ वन एम्पियर। अब आप बोलोगे नहीं जी डेफिनेशन ऑफ वन एम्पियर तो पहले पढ़ चुके हैं, हैं एक कूलम करंट अगर एक सेकंड में फ्लो कर रहा है तो वो ठीक है, लेकिन ये असली डेफिनेशन जो है ना वो ये है, यहाँ पे जो है यहाँ से हम असली डेफिनेशन निकाल सकते हैं। ठीक है, देखिए कैसे। अब हमारे पास मान लेते हैं, हमें पता है कि फोर्स पर यूनिट लेंथ अभी अभी पढ़ी हमने, वो किसके बराबर होती है, mu naught I one I two upon two pi r. ठीक है, ऐसा पढ़ा हमने। अब इफ ऐसा हो हमारे पास I one और आई टू दोनों के दोनों वन एम्पियर है, आर लिख लो, डी लिख लो, उसको डी लिख रहे थे, चलो आर लिख लो। आर जो है वो वन मीटर है और जो फोर्स है वो हमारे पास टू इंटू टेन की पावर, फोर्स पर यूनिट लेंथ जो है टू इंटू टेन की power minus seven newton per metre है। ठीक है, तो इसको कैसे डिफाइन करेंगे, ऐसे डिफाइन करेंगे, एक minute. One ampere is that current which if passed, अगर वो पास करे, in each of two parallel conductors of infinite length, अगर दो पैरेलल करंट है और उनकी इनफाइनाइट लेंथ है और उनके बीच की फोर्स इतनी है, तो इसका मतलब जो करंट बह रहा है उनमें वो कितना है, वन एम्पियर। एंड प्लेस्ड, और उनको रखते हैं हम one metre apart in vacuum, और वैक्यूम में रखते हैं क्योंकि आपने देखा होगा म्यू नोट यूज किया मैंने, वैक्यूम।
so that they experience a force of two into ten की power minus seven newton per meter of length of a conductor। तो हम ये बोल सकते हैं अगर दो कंडक्टर हैं और वो इन्फानाइट लेंथ के हैं और उनको वैक्यूम में रखा है और एक मीटर दूरी पर रखा है, अगर उनके बीच की फोर्स इतनी होती है तो हम कहेंगे कि उसमें जो करंट बह रहा है वो वन एम्पियर है। इस ये डेफिनेशन ज़्यादा अच्छी है। तो डेफिनेशन अगर एम्पियर की पूछे तो प्लस टू के बच्चे को ये डेफिनेशन आनी चाहिए, ये लिखनी चाहिए। ठीक है जी, ओके ब्रदर, क्लियर है जी। ठीक है, एक टॉपिक मैंने और बोला था आपको कि मैं, आपने वहाँ पे भी देखा होगा जो हमने एम्पियर सर्किटल लॉ, ठीक है, वो हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। अभी हम एक और कुछ करेंगे यहाँ पर। देखिए एक बहुत अच्छा न्यूमेरिकल करते हैं, ठीक है। क्या है, finite long wire A B, finite है, ठीक है, लेकिन लॉन्ग है, A B, carrying current I two of length of length L is placed perpendicular Two infinite long wire, ठीक है, मैं अभी समझाता हूँ आपको क्या है ये। Long wire carrying current I two और sorry I one at a distance L by two, find the force acting on the wire A B. आप देखिए क्या सिचुएशन क्या है, मैं आपको बताता हूँ सोल्यूशन। देखिए एक वायर है लेकिन वो इन्फानाइटली लॉन्ग है और उसमें इन्फानाइट वाले वायर में करंट बह रहा है I one इस डायरेक्शन मान लो। हमने एक और वायर है जिसको ऐसे रखा हुआ है, ठीक है, इस वायर की जो लेंथ है ना वो एल है, वो कितनी दूरी पर रखा हुआ है इसको, एल बाई टू पे, ठीक है, ठीक है जी। और इसमें करंट जो बह रहा है वो आई टू बह रहा है, है ना, ऐसे कहीं से निकल रहा होगा कहीं से भी, है ना। इसके ऊपर हमने फोर्स बतानी, ये वाला इन्फानाइट है, ये वाला इन्फानाइट नहीं है, ये फाइनाइट है, इसके ऊपर नेट फोर्स बतानी। अब देखिए क्योंकि करंट I है इसमें, इसकी वजह से ऐसे ऐसे सर्कुलर शेप के मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होंगी इसकी, और वो मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो होंगी वो यहाँ पे यहाँ पे अलग मैग्नेटिक फील्ड होगा, यहाँ पे अलग, यहाँ पे अलग, यहाँ पे अलग, यहाँ पे अलग, हर जगह पे अलग अलग मैग्नेटिक फील्ड है ना। तो इसका मतलब यहाँ पे हमें क्या करना पड़ा है, इंटीग्रेशन करनी पड़ेगी। हम लोग क्या करते हैं, इसका छोटा सा टुकड़ा लेते हैं डी एक्स, पहले उस टुकड़े पे फोर्स देखेंगे, ये एक्स डिस्टेंस पे है, और फिर हम इंटीग्रेट करते हैं, ठीक है। अब कैसे देखिए, इस I one current की वजह से यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा वो लिख लेते हैं ऐसे, B one is equal to mu naught I, infinite wire है, टू पाई एक्स, ओके जी, two pi x. अब force on element d x, element d x के ऊपर कितनी फोर्स लगेगी, तो डी एफ फोर्स किसके बराबर होती है, I L B sine theta, I L B sine theta. तो यहां पे अगर हम देखें तो साइन थीटा वाला कोई चक्कर ही नहीं है, वजह थीटा किसके किसके बीच में एंगल होता है, एल और बी के बीच में। यहाँ इसकी जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है सारी की सारी इनटू the notebook है, ठीक है, तो लेंथ जो है वो उसके परपेंडिकुलर ही होगी। तो डी एफ कितना आ जाएगा, I L B, I I current इसमें कितना है आई टू, लेंथ इसकी डी एक्स और इनटू बी, ये मिल गया। बी की वैल्यू यहाँ पुट कर लेते हैं, तो D F is equal to किसके बराबर आ जाएगा, I two और बी किसके बराबर आ जाएगा, sorry I one mu naught two pi x into B, यही आएगा। अब टोटल फोर्स निकालनी है तो हम इसको इंटीग्रेट कर देंगे, ठीक है। कहाँ से कहाँ इंटीग्रेट करेंगे, ध्यान से देखो, माइनस एल बाई टू से यहाँ तक थ्री एल बाई टू, क्योंकि ये है ना यहाँ से यहाँ तक वायर है। चलिए, क्योंकि एक्स की वैल्यू देखनी है हमने, तो हमारे पास था D F is equal to mu I one I two upon two pi x into B, यही था। तो एफ किसके बराबर होगा, इसको इंटीग्रेट कर देते हैं, mu I one I two B upon two pi, sorry d x भी था, डी एक्स डी एक्स यहाँ भी लिख दिया मैंने, ठीक है, यहाँ पे भी नीचे भी डी एक्स कर देना, बी की वैल्यू हमने पुट कर दी हुई है, ठीक है। और ये आ गया one by x d x, कहाँ से चलना है, एल बाई टू से three L by two, okay जी। तो फोर्स किसके बराबर आ जाएगी, mu naught I one I two upon two pi, one by x की जो इंटीग्रेशन होती है होती है लॉग एक्स, नेचुरल लॉग, और वो एल बाई टू से three L by two. F is equal to कितना बन गया, mu naught I one I two upon two pi, ठीक है। और ये बन गया log of three L by two minus log of L by two. अब log m minus log n क्या होता है, log of m upon n, है ना, तो ये बन जाएगा log of three L by two divide by L by two, ठीक है। तो एफ is equal to कितना बन गया, एफ is equal to हमारे पास आ गया mu naught I one I two upon two pi into log of three, ठीक है जी। इस तरीके से क्वेश्चन, इसके बहुत सारे क्वेश्चन इस तरीके के बनते हैं, ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चन इस तरीके के बनते हैं। और वो क्वेश्चन या तो मैं आपको असाइनमेंट सेंड कर दूंगा, नहीं तो अगर आप देखोगे एस सी वर्मा जी की बुक में काफ़ी ज़्यादा वो क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो उसको ढंग से पढ़िए, बुक सॉल्व करिए, जो भी आपके डाउट है वो मुझे भेजिए, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा मुझे लगता है कि इस वाले चैप्टर में अब हमें ज़्यादा से ज़्यादा दो दिन लगेंगे, ठीक है, और फिर हम पहुंच जाएंगे मैग्नेटिज्म इन मैटर पे, ठीक है। अगले लेक्चर में हम लोग कुछ न्यूमेरिकल्स और करेंगे और मैक्सिमम मैं आपको एम्पियर सर्किटल लॉ के बारे में पढ़ाऊंगा और उसकी एप्लीकेशन। फिर उसके अगले वाले में हम लोग गैल्वेनोमीटर वगैरह के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो I hope कि आपको समझ आया होगा। किसी को कुछ दिक्कत है तो बता दीजिए, तो आज का लेक्चर यहीं तक है। कोई भी प्रॉब्लम है तो बता दीजिए, अगर समझ आ गया तो ओके। बोलिए जी, क्लियर है सबको सब? ओके जी, ठीक है जी बेटा, अगर आपको सबको क्लियर है then okay, tata bye bye. आने के लिए शुक्रिया। लेक्चर दोबारा अपलोड हो जाता है, दोबारा देख सकते हो। और एस सी वर्मा की बुक को सॉल्व करो बेटा जल्दी से जल्दी, ठीक है। ठीक है, उसके बाद और भी किताबें हैं आपके पास, वो भी सॉल्व करनी है आपने। कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हो अगर आपको कोई दिक्कत आती है किसी भी टॉपिक पे बाद में भी, ठीक है। तो कोई भी क्वेश्चन है मैं आपको ज़रूर उसका सोल्यूशन जो है वो देने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो ठीक है, फिर अब अगले लेक्चर में मिलेंगे हम लोग संडे को, ठीक है। इलेवंथ की इलेवंथ का लेक्चर आपको पता है शाम को पाँच बजे होता है, और प्लस टू का लेक्चर शाम को सात बजे होता है। लेकिन परसों मैंने इलेवंथ का लेक्चर नहीं रखा हुआ, आपका लेक्चर रखा हुआ है, ठीक है। तो हम लोग फिर पढ़ेंगे आगे, ठीक है। Okay then, okay, tata bye bye, good night, पढ़ते रहिए।